असलाम अलेकूम मैं हूँ सना आमिल के साथ अन यूट्यूब चैनल आज हम बनाने जा रहे है चिकन बेड रोल उसके लिए हमें जो चीज़े चाहिए ब्रेड के चाहिए चाहिए हमें पांच अदक चिकन लीए हमने एक कप क्यूब्स की शेप में कटकर लिए है एक मीडियम स थिरी टेबली स्पून हमने दही लिया है मायोनीज लिया अधा कप चाट मसाला लिया लिया वन फोर्थ टी स्पून और वन फोर्थ टी स्पून हमने लिये काली मिर्चो का पाउडर हाफ टी स्पून हमने लिये कुटी मिर्चे सॉल्ट लिया है वन फोर्थ टी स्पून इस पाथिज पिकन दालेंगे अच्छे से मिख्स करेंगे इसो पाथिज पिकन अच्छे से पानी छोड़ दें इसके बाद मसाले इसमें आड़ करेंगे अब हम इसमें मसाले आड़ करेंगे जो जो हमने लिए हैं मिर्चा आप अपने हिसाब से कम यह जादा रख सकते हैं और जब अच्छे से बंजे तो आप इसका भी फिलिंग जब रड़ी हो रही है भी तो आप इसका सॉल्ट चेक कर लीगा दही भी डाल देंगे अगर कम लग अब यह डाल कि हम इसके अंदर शिमला मिर्च भी एट करेंगे थोड़ा सा फूट कलर डालेंगे जो मैंने आपको बताया था बिल्कुल एक चुटकी अब इसको जब तक हम चुले पर रखेंगे पांस से दस मुट जब चिकन अपना पानी छोड़ दे और यह अच्छे से ह अब दोर्ट के नहीं हमारा अब अब फीड यह हमारा अब इससे साइड में लख देंगे अब हम अपने सब्रेट के इस इनको चारो तरफ शनके किनारे कट कर देंगे यह ध्यास के चाहिं हो रहें हुआ है यहारा चाहिए छुपतोगर्पों तरफ मयोनीज लगाएंगे अपनी स्ट्फिंग डालेंगे अब हम इसलाइस देंगे इस पर मयोनीज लगाएंगे यह देखें अ यह लग गया हमार मायोनीज अब इसमें हम यह स्टफिंग डालेंगे सेंटर में कितनी आपको रखनी हो हिसाब से थोड़ी सी और इसको हम रोल करेंगे स्टफिंग डाल दी हमने अब हम इसको रोल करेंगे यह देखें ऑर यहां से यह किनारें हम प्रेस कर देंगे यह हमारा रोल कि रैडी हो गए यह सब रोल रैडी करके आपको दिखाते हैं हमारे ब्रेड रोल ब्रेडी हो गए है अब आप इसको अंडे के यह सब साइड में रखते जाएंगे दुबारा ही उठाएंगे अंडे में डिप करेंगे ब्रेट कर में कोट करेंगे अच्छे से और इनको साइड में रखेंगे मैंने ओई गरम पे रखावाई बस अब हम इसको फ्राइ करेंगे को अब हमारा गरम होगी अब हम इसमें रोल को फ्राइ करने के लिए बस गोल्डन ब्राउन चाहिए हमें यह क्योंकि फिलिंक तो हमारी ऐसी बनी दी है बस अबने अब इस एक बोल्डन ब्राउन लोर राएगा राम इसकी साइड चेंच करेंगे यह देखें हमारे रोल माशालला बहुत अच्छे से फ्राई हो रहे हैं इनको आप चाहें तो शाम की चाय के साथ भी खा सकते हैं कोई महमान आए यह रमजान में यह बहुत अच्छे रहते हैं बनाने में भी एजी हैं सब आप इसकी फिलिंग में चाहें तो अपनी दूसरी इसलोड़ कर दो दो कर दो को आप आप पसंदे अपर बच्चों को बड़ों को वह भी ले सकते हैं माशाला बट अच्छे से हमारे रोल फ्राय रहें डबल लोटी अशार घरो में बच जाती है एक्स्ट्रा तो आप इसका कर सकते हैं अगर ने चिकन टिका बनाया किसी वह काफी वराइटी अगर आप इसको बनाना चाहें तो इंशाला बहुत अच्छे से आप से बन जाएंगे बस हमारा दुस्रे साइट से भी गोल्डन होगा तीन चाल मिनिट में हो जाएगा गोल्डन तो हम फिर इसको निकाल लेंगे यह देखें अच्छे समय रोल रेडी हो रहें देखें कितना अच्छा इनका गोल्डन ब्राउन कलर आ रहा है बहुत ही यह देखें हमारे रोल रेडी हो गए अब हम इनको निकालेंगे यह देखें हम निकालें बस अब हम आपको यह सर्फ करके दिखाते हैं चिकन बेड रोल रेडी हो गए अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल लाइक को मेरे किल्क करें अल्लाहाफेज